बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। Welcome to my channel. आज हम बनाने जा रहे हैं मटन कद्दू। इसको मैंने अच्छे से धो कर वाश कर लिया है। अब हम इसको एक बर्तन में डालेंगे। हाफ कप मैं इसमें पानी ऐड कर रही हूँ और इसको 10 मिनट के लिए हम गलने के लिए रख देंगे। ये देखिए कद्दू हमारा बहुत अच्छे से गल चुका है। अब हम इसको इसके साथ अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। चाहे आप इसको ब्लेंडर में भी ब्लेंड कर सकते हैं। ये देखिए इस तरह से। अब हम इसको एक बर्तन में निकाल लेंगे। इसी प्रेशर कुकर में हमने हाफ़ के जी मटन डालना है। मटन को अच्छे से वॉश किया करें। ये हमने इसमें मसाले ऐड करे हैं टू मीडियम साइज़ के। ये हमारे पास अनियन है, दस गार्लिक क्लोव्स है, थ्री ग्रीन चिली है, वन टेबल स्पून अदरक पेस्ट है और वन लार्ज टमाटो है। ये सारे मसाले हम गोश्त के अंदर ऐड कर देंगे। हाफ़ टेबल स्पून हम इसमें हल्दी पाउडर ऐड करेंगे। वन टेबल स्पून भर के हम इसमें साल्ट का ऐड करेंगे। One tablespoon red chilli powder add करेंगे। एक कप पानी ऐड करके हम इसको पंद्रह मिनट के लिए गलने के लिए रख देंगे। ये देखिए मटन हमारा बहुत अच्छे से गल चुका है। हाफ कप हम इसमें ऑयल ऐड करके इसकी बहुत अच्छे से बुनाई करेंगे। गोश्त की बुनाई अच्छे से किया करें ताकि इसमें से जो स्मेल होती है वो ख़त्म हो सके। ये देखिए गोश्त बहुत अच्छे से भुन रहा है। जब तक इसमें ऑयल सेपरेट होगा तब तक हम इसकी बुनाई करेंगे। माशाल्लाह से ये देखिए कितनी खूबसूरत इसकी लुक आई है। ऑयल सेपरेट हो चुका है। अब हमने कद्दू का जो पेस्ट बनाया था वो इसके अंदर ऐड कर देंगे। अपने खानों में कद्दू का इस्तेमाल ज़रूर किया करें, इसके बहुत से फ़वाइद हैं। हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये फेवरेट था। आप चाहें इसका हलवा बनाकर खाएं, इसको अपने खानों में ज़रूर शामिल कीजिए। अब जब तक इसमें से पानी ड्राई होगा तब तक हम इसको पकाएंगे। ये देखिए इसमें से पानी जो है वो सारा ड्राई हो चुका है और ऑयल हमारा सेपरेट हो चुका है। अब हम इसको सर्व कर लेंगे। चपाती के साथ हम इसको सर्व करेंगे। बहुत ही मज़ेदार ये सालन बनकर तैयार होता है। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो इसको लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा और अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। जज़ाकल्लाह।